प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के इस स्टूडियो में मैं डॉक्टर नीलेश कुमार आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। आज हम पाठ तेईस, छंदसाम मात्रा गणयति भेदाः, इस पाठ का अध्ययन करेंगे। छंद में छंद कहते किसको हैं, छंद का भेद प्रभेद क्या है, इन सभी विषयों का इस अध्याय में हम अध्ययन करेंगे। पूर्व कक्षा में हमने छंद किसे कहते हैं, छंद के विषय में विभिन्न आचार्यों के क्या मत हैं, हमारे ग्रंथों में उसके लिए क्या कहा गया, ये सारी वर्णन हुए हैं। अब हम छंद के विषय में, छंद के अंतर्गत गणों के विषय में चर्चा करेंगे कि गण किसे कहते हैं। तो गण समूह को कहते हैं। किसका गण? तो वर्णों का गण। प्रस्तुत छंद शास्त्र में गण से तात्पर्य है श्लोकों में प्रयुक्त तीन अक्षरों के समूह से है। पूर्व के कक्षा में भी बतलाया गया था कि गण से तात्पर्य है तीन वर्णों का समूह। छंदो मंजरी में आठ गणों का वर्णन प्राप्त होता है। जो यमाता राजभान सलगा सूत्र है, उन्हीं के प्रथम अक्षर को लेकर के इन गणों का निर्माण होता है। यमाता राजभान सलगा में य से म से मगण, य से यगण, र से रगण, स से सगण, तगण, जगण, मगण और नगण, ये आठ गण प्राप्त होते हैं। छंदो मंजरी में इन आठों गणों का वर्णन प्राप्त होता है। गण का लक्षण छंदो मंजरी में, वृत्त रत्नाकर आदि में गण का लक्षण किया गया है कि मस्ति गुरुस्ति लघुश्च नकारो भ्वादि गुरुः पुनराधि लघुर्यः जो गुरु मध्य गतोरल मध्य सोन्त गुरुः कथितोन्त लघुस्तः। कैसे पहचानेंगे कि यह मगण है, यह तगड़ है, यह नगण है? तो उसके लिए कहें मस्त गुरु कि जो म अक्षर से जिस गण की का प्रारंभ होगा उसको मगण कहते हैं, अर्थात म से तीन आगे के अक्षरों का समूह। तो नीचे छंद सूत्र दिया गया है यमाता राजभान सलगा। तो मगण से मातारा, म मगण में तीन गुरु वर्ण होते हैं। अब गुरु वर्ण पहले ही बताया गया, गुरु को दीर्घ कहते हैं, अर्थात जिस वर्ण के उच्चारण में दो मात्रा का समय लगे उसे गुरु कहते हैं, दीर्घ कहते हैं। तो मस्त गुरु मगण, मग, मगण में तीनों अक्षर गुरु होते हैं। त्रिलघुश्च नकारो, नकारो अर्थात नगण में तीनों अक्षर क्या होते हैं? लघु होते हैं। अगर नकार से देखा जाए, नगण देखा जाए तो यमाता राजभान सलगा में नौ से नौ स ल नसल, तो नगण के अंतर्गत तीन लघु वर्ण होते हैं। भ्वादि गुरु, भगण, भगण अर्थात भानस, भानस के भा में दीर्घ वर्ण है, उसके बाद लघु और लघु तीन वर्ण हो गए। भगण से भानस होता है, भानस में प्रथम अक्षर दीर्घ और अंतिम दो अक्षर लघु होते हैं। पुनराधि लघुर्यः, पुनराधि लघुर्यः, यगण जो होता है रगण, रगण राजभा आदि लघु, रगण में राजभा जो है वह राजभा से रा, रगण, जगण, भगण, तो राजभा के अंतर्गत रगण के अंतर्गत राजभा आएगा, जिसमें राजभा के अंतर्गत दीर्घ, लघु, दीर्घ यह इसके गण बनते हैं। इस तरीके से देखा तो जो गुरु मध्य गतो रल मध्य, जो गुरु मध्य गतो रल मध्य, जो मतलब जे मतलब जभान, जभान में देखेंगे ज में लघु हुआ, भा में दो मात्रा है तो दीर्घ हुआ, और न एक वर्ण है, एक मात्रा है तो लघु हुआ, जभान। उसके बाद रल मध्य, रल मध्य मतलब रगड़ में जो मध्य अक्षर है वह भी लघु होता है। आगे इसके चिन्ह को हम देखेंगे। प्रस्तुत चिन्हों को समझने के लिए आपको ये यमाता राजभान सलगा इसको याद रखना होगा। य माता, तीन तीन अक्षरों का गण बनाते चलिए। य माता, मातारा, ताराज, राजभा, जभान, भानस, नसल, सलगा और अंत में लघु गुरु वर्ण और गा से गुरु वर्ण होता है। अब अक्षर के चिन्ह, ये लघु और गुरु का चिन्ह क्या है, इसको हम पहचानेंगे कैसे कि यह श्लोक में कैसे ये छंद पाया जाता है, तो उसको पहचानने के लिए इन अक्षरों का चिन्ह बनाया गया है। तो कह रहे हैं प्राच्य पंडित प्रवराह, जो हमारे प्राचीन विद्वान हैं, उन्होंने गुरु वर्ण कृते, गुरु वर्णानाम कृते, गुरु वर्णों के लिए जो दीर्घ वर्ण है उनके लिए यस के समान जो चिन्ह बना हुआ है आपको दिखाई देगा। जो यस के समान चिन्ह है यह गुरु वर्ण का चिन्ह है, दीर्घ अक्षर का इसका चिन्ह बनाया जाता है। इत चिन्हम प्रयुज्यन्ते, इस चिन्ह का प्रयोग किए हैं। गुरु वर्ण के लिए यस के तरह चिन्ह का प्रयोग किया गया है। लघु वर्णानाम कृते च, और लघु वर्ण के लिए जो एकमात्र ह्रस्व वर्ण जो है, लघु वर्ण है, उसके लिए एक खड़ी पाई के चिन्ह को प्रयोग किया गया है। यह तो संस्कृत में हमारे आचार्यों ने छंद के दृष्टि से किया है, लेकिन जो पाश्चात्य विद्वान है उन्होंने अलग प्रकार से अपने चिन्हों का प्रयोग किए हैं। वो गुरु वर्णों के लिए खड़ी पाई डैश के चिन्ह की तरह प्रयोग किए हैं और लघु वर्ण के लिए यू के अक्षरों का प्रयोग किए हैं, लेकिन हमको यहाँ अपने छंद में ऊपर के जो गुरु वर्ण के लिए यस का चिन्ह और लघु वर्ण के लिए जो खड़ी पाई के चिन्ह का प्रयोग किया गया है, हमको इसी को ध्यान में रखना है कि अक्षरों के लिए कौन से चिन्हों का प्रयोग किया गया। जब हम कहेंगे कि यह गुरु वर्ण है तो वहाँ यस का चिन्ह लगेगा, जब हम कहेंगे यह लघु वर्ण है तो वहाँ पे खड़ी पाई का चिन्ह लगेगा। अब आगे हम गणों के, जो गण है हमारे आठ गण हैं और सब मिला के दस अक्षर जो पाए जाते हैं उन्हीं से गणों की रचना हुई है। यमाता राजभान सलगा, तो यगण जो है य माता, आपका जो गण का निर्माण जो मस्त गुरुस्त लघुश्च नकारो यह जो श्लोक है उसके माध्यम से भी आप गणों की पहचान कर सकते हैं कि मगण की पहचान क्या है। मातारा, जिसके तीनों अक्षर दीर्घ हैं, मगण के तीनों अक्षर क्या है, दीर्घ है, इसलिए वहां पे दीर्घ यस के समान चिन्ह बना हुआ है। ताराज, ताराज में तगण जो है, तगण में दीर्घ दीर्घ और लघु का चिन्ह है। इसी तरीके से रगण में राजभा है, राजभा के अंतर्गत दीर्घ लघु और दीर्घ का चिन्ह बना है। यह जो डायग्राम आपको दिखलाया जा रहा है इसका यही उद्देश्य है कि आप गणों का निर्माण कर सके और गणों को पहचान सके। मगण का मतलब मातारा, आप इसके जगह पे कोई अन्य भी शब्द प्रयोग कर सकते हैं, वो आगे के स्लाइड में आपको दिखेगा। ता राजभा से रगण से राजभा हुआ, ऐसे ही जगण, जगण से जभान हुआ। इसका जो चिन्ह है खड़ी पाई एस के समान जो बना है एस, इस तरीके से I S I, जो एस है यह दीर्घ का चिन्ह है, तो जगण का चिन्ह हुआ I S I. इसी प्रकार भगण का चिन्ह है जिसका दीर्घ वर्ण है भा, दीर्घ वर्ण हुआ, दीर्घ वर्ण का चिन्ह लगा और दो खड़ी पाई न और स भगण। भगण का जो चिन्ह है दीर्घ लघु लघु। नसल, ये तीनों लघु वर्ण है, तीनों में खड़ी पाई का प्रयोग किया गया है नगण में। और सलगा, सगण में, सगण में प्रथम दो अक्षर जो है वह लघु है और अंतिम अक्षर जो है वह दीर्घ है। और यगण, यगण का प्रथम अक्षर लघु है और अंतिम दो अक्षर दीर्घ माना जाता है। यह हुआ गण, गणों का निर्माण और गणों का जो चिन्ह है। यह प्रत्येक छात्र को याद रखना होगा, क्योंकि बिना इससे समझे, इसको जाने छंदों का प्रयोग नहीं किया जा सकता है, अन्यथा की स्थिति में छंद भंग हो सकते हैं या छंदों के क्रम में अनियमितता हो सकती है। इसलिए इन गणों को पहचानना और समझना आवश्यक है। अब इन्हीं गणों को इस डायग्राम के माध्यम से, चलचित्र के माध्यम से देखा जा सकता है कि मगण, गण का नाम है मगण। मगण का लक्षण क्या है? त्रिगुरु, जिसके तीनों अक्षर गुरु हो, उसके चिन्ह बने हुए हैं एस के समान। और इसका एक उदाहरण दिया गया है आपको समझने की दृष्टि से, श्री दुर्गा। अब श्री में दीर्घ है, स्र में बड़ी ई है, इसलिए इसमें आपको दीर्घ का चिन्ह लगेगा। दु, द में छोटा उ है, लेकिन अभी हम आगे पढ़ेंगे कि अगर किसी लघु वर्ण के आगे या दीर्घ वर्ण के आगे कोई संयुक्त अक्षर हो तो आगे जो दुर्गा में जो ग है उसमें र भी है, ये संयुक्त अक्षर है, तो संयुक्त अक्षर के पूर्व वाला जो वर्ण होता है वह भी दीर्घ हो जाता है। तो दुर्गा में गा तो खुद ही दीर्घ है, लेकिन वो संयुक्ताक्षर है, इसलिए उसके पहले वाला जो वर्ण है दु, यह लघु है तो यह दीर्घ हो जाएगा, इसलिए इसका चिन्ह तीनों दीर्घ हो गए। ऐसे ही नगण का चिन्ह है त्रिलघु, जिसमें तीन लघु अक्षर हो, इसका उदाहरण है रचय। ऐसे ही भगण है, भगण में आदि गुरु, जिसका प्रथम अक्षर गुरु हो, दीर्घ हो, उसका चिन्ह है दीर्घ, गुरु लघु लघु, इसका उदाहरण है श्रीमती। श्री में दीर्घ है इसलिए यहाँ गुरु हो गया, और म में लघु का चिन्ह है, और ती में छोटी ई है इसलिए इसमें भी लघु का चिन्ह है। यगण, यगण में यगण का जो पहचान है, लक्षण है आदि लघु, आदि लघु जिसका प्रथम अक्षर लघु हो और बाकी दो अक्षर दीर्घ हो। उदाहरण के रूप में मनीषा, जिसका म का प्रथम म लघु है, बड़ी नी है तो यह दीर्घ हुआ, और शा भी दीर्घ अक्षर है इसलिए इसका चिन्ह भी दीर्घ लगेगा। पुनः जगण है, जगण में गुरु मध्यगतः, जगण में इसका जो प्रथम अक्षर लघु, बीच का मध्य का अक्षर दीर्घ और अंतिम अक्षर जो है वह लघु होगा। उदाहरण हुआ मधुनी। इसी प्रकार रगण राजभा, जिसका मध्य अक्षर लघु और बाकी दो अक्षर दीर्घ होंगे, इसका उदाहरण है कौमुदी। कौ में दीर्घ, मुंह में लघु, दी में दीर्घ, यह इसका उदाहरण हुआ। सगण, सगण से तात्पर्य है सलगा, जिसका अंतिम अक्षर गुरु हो, अर्थात जिसके प्रारंभिक दो अक्षर लघु हो। इसका उदाहरण है कमला। क एकमात्र है इसलिए लघु, म लघु और ला दीर्घ हुआ। इसी प्रकार तगड़ है, जिसके प्रारंभिक दो अक्षर दीर्घ हो और अंतिम अक्षर लघु हो। इसका उदाहरण है सर्वाणी। यहाँ स लघु है लेकिन आगे वा है और वा में रेफ लगा है, वह संयुक्त अक्षर है, इसलिए उसके पूर्व वाला जो वर्ण है स, वह भी दीर्घ होके दोनों वर्ण दीर्घ हो जाएंगे और र पे छोटी ई की मात्रा है इसलिए यह ह्रस्व होगा। अब मात्रिक छंद जो है, ये तो हमने अभी तक वर्णिक छंदों के विषय में पढ़ा कि वर्णिक छंद किसे कहते हैं। वर्णिक छंदों में वर्णों की गणना होती है, इनके जो गण होते हैं इनके प्रत्येक गण में आठ गण होते हैं और प्रत्येक गण में तीन अक्षरों का समूह होता है वर्णिक छंदों में। किंतु मात्रिक छंद में जो प्रयुक्त गण होते हैं वह अलग होते हैं। वर्णिक छंदों में वर्णों की गणना होती है, किंतु मात्रिक छंदों में मात्राओं की गणना होती है। प्रत्येक गण में आर्या आदि जो मात्रिक छंद है, मात्रिक छंद में पाँच गण होते हैं और प्रत्येक गण में प्रायः चार मात्रा होता है, जो निम्न है। जैसे सर्वगुरु, पहले बताया गया कि इसके गण में चार मात्रा होगी, इसमें तीन अक्षर होने जरूरी नहीं है, कहीं पे जरूरी नहीं है कि तीन अक्षर हो, कहीं पे चार अक्षर होंगे, चारों लघु हो जाएँगे। कहीं पे दो अक्षर में ही मात्रा दीर्घ है तो दो दो ही शब्द से उसके चार अक्षर बन जाएँगे, गण का निर्माण हो जाएगा। तो इसके प्रत्येक गण में चार मात्रा होते हैं। हमको यहाँ मात्राओं पे ध्यान देना है, मात्रा के आधार पे यहाँ गणों की गणना हुई है। तो सर्वगुरु अर्थात इस गण के जिसमें दोनों अक्षर गुरु हो, जैसे दुर्गा, दू में छोटा ऊ है, लघु है, लेकिन उसके आगे का वर्ण संयुक्त अक्षर है, तो संयुक्त अक्षर के कारण दू को दीर्घ हो जाएगा। तो दोनों अक्षर में दू में भी दो वर्ण है और गा में भी दो वर्ण दीर्घ है, तो दीर्घ के दो माने जाते हैं, दो और दो चार हो गए। अंत गुरु, जिसके अंत में गुरु हो और बाकी दो अक्षर लघु हो, जैसे कमला, इसको तीनों को जोड़ते हैं तो एक एक दो, लघु का एक एक और दीर्घ का दो, तो दो एक एक तीन और चार हो गए। तो कमला में भी चार अक्षर हैं, तो कमला जो है वह मात्रिक छंद के हिसाब से गणना में यह बनता है। ऐसे ही मध्य गुरु हो, जिसका मध्य भाग गुरु हो, इसका उदाहरण हुआ शिवाय। शी में छोटी ई है इसलिए लघु वर्ण हुआ, वा में दीर्घ है इसलिए गुरु का चिन्ह लगेगा, य में लघु। इसी प्रकार आदि गुरु जिसका आदि गुरु हो और अंतिम दो अक्षर लघु हो, तो उदाहरण के रूप में बंधन, ब जो है वो लघु वर्ण है किंतु आगे संयुक्त अक्षर है आधा न और ध, और संयुक्त अक्षर होने के कारण उसके पूर्व वर्ण जो है वो दीर्घ हो जाएगा, तो ब दीर्घ हुआ। किंतु ध यह सामान्य वर्ण है, ह्रस्व वर्ण है, यह दीर्घ नहीं है, इसलिए इसका एक ही मात्रा होगा। ऐसे ही सर्व लघु में जिसके चारों अक्षर लघु हो, रचयति, रचयति का जो उदाहरण है इसमें चारों अक्षर जो हैं वह लघु है। तो कहने का मतलब ये है कि मात्रिक छंद में जो गण होते हैं वह पाँच गण होते हैं और इसके प्रत्येक गण में चार मात्राएँ होती हैं और उसी के आधार पर इसका यह विभाजन किया गया है। अब गुरु वर्णस्य वर्णन, कौन-कौन से अक्षर गुरु माने जाते हैं, हम किन अक्षरों को गुरु कहेंगे, किनको नहीं कहेंगे, उसके लिए कहा गया है एक श्लोक है, सानुस्वारश्च दीर्घश्च विसर्गी च गुरुर्भवेत् वर्णः संयोग पूर्वश्च तथा पादांत गोपिवा।
कौन सा वर्ण गुरु है, कौन सा दीर्घ है, इसमें संदेह जो हो रहा है उसके निवारण के लिए यह रखा गया है, यह श्लोक है कि कौन कौन से वर्ण गुरु होंगे। तो कह रहे हैं अनुस्वार युक्त, जिस शब्द में अनुस्वार का प्रयुक्त, जिस वर्ण के साथ अनुस्वार का प्रयोग किया गया है, ऊपर बिंदी का प्रयोग किया गया हो, अनुस्वार या हलंत का प्रयोग किया गया हो, अनुस्वार का जो प्रयोग किया गया हो वहाँ दीर्घ होता है। दीर्घश्च, बाकी जो दीर्घ वर्ण है, का ऐसे जैसे कम है, क के ऊपर अनुस्वार युक्त बिंदी लग गया तो कैसा वर्ण हो जाएगा? दीर्घ हो जाएगा। और दीर्घ वर्ण क्या है? जैसे का, ये दीर्घ वर्ण है। विसर्ग युक्त अगर कोई वर्ण है तो वह भी दीर्घ होगा, जैसे कह, कह में आगे विसर्ग है तो वह भी दीर्घ हो जाएगा। और संयुक्ताक्षर से पूर्व का अक्षर गुरु होता है। पूर्व में जो बतलाया गया, जैसे बंधन में आधा नौ और ध है, उसके पूर्ववर्ती जो वर्ण ब है वह लघु है, लेकिन संयुक्त अक्षर के पहले वो वर्ण है इसलिए वह दीर्घ हो जाएगा। और पाद के अंत में, चरण के प्रत्येक श्लोक के प्रत्येक चरण के अंत में आने वाले जो लघु और गुरु अक्षर होते हैं वह विकल्प से क्रमशः गुरु और लघु माने जाते हैं। अब यहाँ विकल्प से तात्पर्य यह है कि जब सारे श्लोक में प्रत्येक चरण के सारे अक्षरों में वर्णों का गिनती सही तरीके से हो, गणों का प्रयोग सही तरीके से हो, किंतु यदि अंत में लघु और गुरु का भेद होता है तो क्रम से उसको विकल्प से तुम लघु को गुरु और गुरु को लघु कर सकते हैं। उसका मूल कारण ये है कि छंद भंग न हो। पुनः आते हैं यति। यति किसे कहते हैं? तो यम धातु से तीन प्रत्यय होने पर यति शब्द बनता है। यति छंद में यति का महत्वपूर्ण स्थान है। यति विराम को कहते हैं। विराम अर्थात विश्रांत को, जहां आप आराम करते हैं, जहां आप थोड़ी देर के लिए रुकते हैं, अल्प विराम, पूर्ण विराम। तो यहाँ विराम से तात्पर्य है अल्प विराम जो होता है, यति विराम को कहते हैं कि उच्चारण के समय जब हम श्लोकों का उच्चारण करते हैं तो उच्चारण के समय में जिह्वा जिस स्थान पर स्वाभाविक रूप से विश्रांत हो जाता है, अर्थात जिह्वा श्लोकों के उच्चारण करते समय जिह्वा जहाँ पे स्वाभाविक रूप से स्वयं रुक जाए वहाँ यति होता है। यह यति श्लोक के मध्य और अंत में भी होता है। अर्थात यदि कोई श्लोक बड़ा है, कोई छंद बड़ा है, तो उसमें यति श्लोक के मध्य में भी होता है और अंत में भी होता है। किंतु आचार्यों ने श्लोक के अंत में जो यति होता है उसको ही श्रेष्ठ माना है। अब पद्य के उच्चारण के समय जिह्वा जिस स्थान पर रुक जाती है वहाँ यति होती है। वह यति दो प्रकार की होती है, पाद मध्यमा और पादांत।
चतुष्पदा पद्य में जहाँ पाद के मध्य में जिह्वा स्वतः विश्रांत होती है, वहाँ पाद मध्यमा मध्यगा यति होती है। अर्थात श्लोक के मध्य में जहाँ जिह्वा रुकती है, वो उसको पाद मध्यगा यति कहते हैं। और जहाँ श्लोक के चरण के अंत में जिह्वा स्वतः रुक जाती है, वहाँ पादांत यति होती है। अब यहाँ तक तो यति, गण, यति, इन सब विषय की चर्चा हो गई है। अब एक छंद आता है दंडक छंद। आचार्य केदार भट्ट ने अपने वृत्त रत्नाकर में दंडक छंद का लक्षण किया है कि यदि न युगलम ततः सप्तरेफास्तदा चंड वृत्ति वृष्टि प्रपातो भवेत दंडकः। यह एक कठिन कठिन छंद है और इस छंद के प्रत्येक चरण में 27 अक्षर होते हैं। अर्थात जिस छंद के प्रत्येक चरण में क्रमशः दो नगण हो, नगण से तात्पर्य है, अब आपको यह समझना होगा जब नगण बोला जाए तो नगण मतलब नसल, नसल से तात्पर्य है कि इसके नगण के प्रत्येक चरण में नगण में तीन लघु वर्ण होंगे। तो इस छंद के प्रत्येक चरण में दो नगण होते हैं और सात रगण, रगण से तात्पर्य है राजभा, भादि गुरु, रल मध्य, जिसके मध्य में लघु हो और बाकी दो अक्षर दीर्घ हो। तो दंडक छंद के प्रत्येक चरण में क्रमशः दो नगण, सात रगण होते हैं और प्रत्येक चरण में 27 अक्षर होते हैं, उसकी दंडक संज्ञा होती है। अर्थात जिस छंद में 27, प्रत्येक चरण में 27 अक्षर होंगे उसकी दंडक संज्ञा होती है। इसके उच्चारण में कठिनाई होने के कारण ही इसका नाम दंडक पड़ा है। चंड वृष्टि आदि इसके अन्य भेद हैं। यह सबसे विस्तृत छंद माना जाता है। अगला छंद है गाथा लक्षणम। गाथा छंद किसे कहते हैं? शेषम गाथास्त्रिभिः षड्भिश्चरणैश्चोपलक्षिता, अर्थात तीन छह चरणों से युक्त जो पद होता है वह गाथा होती है। अर्थात तीन चरणों से और छह चरणों से युक्त जो श्लोक होता है वह गाथा छंद में होता है। जिस छंद के प्रत्येक चरण भिन्न संख्या वाले होते हैं और जिसमें गुरु लघु का क्रम भी भिन्न होता है वह गाथा छंद होता है। सामान्यतया दंडक और गाथा इन छंदों का प्रयोग बहुत ही कम प्राप्त होता है। अब छंदों की जो सामान्य संज्ञा है, ऊपर अन्य वर्णिक छंदों के इतर जो प्रमुख दो क्लिष्ट छंद थे उसका वर्णन हुआ। दंडक छंद जैसे दंड प्रताड़ित करता है वैसे ही वह इस, इस श्लोक के दंडक छंद के इस उच्चारण में भी कठिनाई होती है, इसीलिए उसका नाम दंडक पड़ा। और गाथा छंद जिसके प्रत्येक चरण में एक, दो, तीन, छः ऐसे चरण प्राप्त होते हैं और प्रत्येक चरण में लघु गुरु का क्रम भी भिन्न होता है और उसमें उसका जो क्रम भिन्न के साथ साथ जिसमें कोई संख्या भी भिन्न होती है, वहाँ गाथा छंद होता है। अब हम छंद की सामान्य संज्ञा पे आते हैं। सामान्य रूप से छंद कितने हैं, तो हम यहाँ पे समवृत्त छंदों को ही पढ़ेंगे। वर्णिक छंदों के विषय में हम अध्ययन करेंगे कि अक्षरों के वृद्धि और ह्रास के अनुसार समवृत्त छंदों का नाम रखा जाता है। अब हम यहाँ समवृत्त छंदों का ही अध्ययन करेंगे। समवृत्त अर्थात वर्णिक छंदों का अब हम अध्ययन करेंगे कि एक अक्षर से प्रारंभ होकर एक एक अक्षर जुड़कर भिन्न भिन्न छंद होते हैं, अर्थात एक से लेकर 26 अक्षर पर्यंत अलग अलग छंद होते हैं। इसका तात्पर्य ये है कि कई छंद ऐसे होते हैं जिसके प्रत्येक चरण में एक अक्षर होते हैं और चारों चरणों में मिला के चार अक्षर होते हैं, अर्थात एक अक्षर का भी छंद होता है, दो अक्षर का भी छंद होते हैं। अर्थात प्रत्येक चरण में एक अक्षर हो, प्रत्येक चरण में दो अक्षर हो, प्रत्येक चरण में तीन अक्षर हो, इस प्रकार से करते करते 26 अक्षर पर्यंत एक चरण में 26 अक्षर पहुंच जाते हैं, वहां तक पृथक पृथक छंदों की वर्णन की गई है। आपको जो दंडक छंद है उसके प्रत्येक चरण में 26-27 अक्षर होते हैं। इन्हीं अब सामान्य इनका हम उदाहरण देख लेंगे, कौन कौन से छंद है जिनमें एक अक्षर पे आधारित कौन सा छंद है, दो अक्षर पे आधारित कौन सा छंद है। यहाँ पर अब अगले इसमें हम देखेंगे छंदों के नाम दिए गए हैं तालिका में, और प्रत्येक चरण में उसमें प्रत्येक छंद का नाम जो है उसके प्रत्येक चरण में कितने अक्षर होते हैं और पूर्ण पूरे श्लोक में कितने अक्षर पाए जाते हैं। तो उक्ता छंद है, उक्ता छंद के प्रत्येक चरण में एक अक्षर होता है और पूरे श्लोक में चार अक्षर होते हैं, अर्थात एक अक्षरी एकाक्षरी छंद कौन सा है, एक अक्षर वाला कौन सा छंद है, तो उक्ता। तो इस अगर हमें इसका व्याख्या करनी होगी, इसका लक्षण बतलाना होगा, तो यह कहा जाएगा कि जिस छंद के प्रत्येक चरण में एक अक्षर होते हैं और चारों चरणों में चार अक्षर पाए जाते हैं, वहाँ उक्ता छंद होता है। इसी प्रकार से हम अन्य छंदों का समझ लेंगे कि अयुक्ता छंद के प्रत्येक चरण में दो अक्षर होते हैं और संपूर्ण श्लोक में आठ अक्षर होते हैं। इसी तरह मध्या छंद है, इसके प्रत्येक चरण में तीन और पूरे संपूर्ण श्लोक में तीन चौके बारह बारह अक्षर होते हैं। प्रतिष्ठा छंद के प्रत्येक चरण में चार और संपूर्ण श्लोक में सोलह होते हैं। सुप्रतिष्ठा छंद के प्रत्येक चरण में पाँच और संपूर्ण श्लोक में बीस अक्षर होते हैं। गायत्री छंद के प्रत्येक चरण में छः और संपूर्ण श्लोक में चौबीस अक्षर होते हैं। उष्णिक छंद के प्रत्येक चरण में सात और संपूर्ण श्लोक में अट्ठाईस अक्षर होते हैं। अनुष्टुप छंद के प्रत्येक चरण में आठ अक्षर होते हैं और संपूर्ण श्लोक में बत्तीस अक्षर होते हैं।
द्वात्रिंशत। बृहति छंद के प्रत्येक चरण में नौ अक्षर होते हैं और संपूर्ण श्लोक में छत्तीस अक्षर प्राप्त होते हैं। इसी तरीके से पंक्ति छंद है। पंक्ति छंद के प्रत्येक चरण में दस और संपूर्ण श्लोक में चालीस अक्षर प्राप्त होते हैं। त्रिष्टुप छंद के प्रत्येक चरण में ग्यारह अक्षर होते हैं और संपूर्ण श्लोक में चौवालीस अक्षर प्राप्त होते हैं। जगती छंद के प्रत्येक चरण में द्वादश अक्षर होते हैं और संपूर्ण श्लोक में फोर्टी एट अष्टचत्वारिंशत अड़तालीस अक्षर प्राप्त होते हैं। अतिजगती छंद के प्रत्येक चरण में त्रयोदश अक्षर होते हैं और संपूर्ण श्लोक में द्विपंचाशत अर्थात बावन अक्षर होते हैं। शक्वरी छंद के प्रत्येक चरण में चौदह अक्षर होते हैं और संपूर्ण श्लोक में षटपंचाशत छप्पन अक्षर प्राप्त होते हैं। अतिशक्वरी छंद के प्रत्येक चरण में पंद्रह अक्षर होते हैं और संपूर्ण श्लोक में साठ अक्षर प्राप्त होते हैं। अष्टि छंद के प्रत्येक चरण में सोलह और संपूर्ण श्लोक में चतुष्षष्टि चौसठ अक्षर प्राप्त होते हैं। अत्यष्टि छंद के प्रत्येक चरण में सत्रह और संपूर्ण श्लोक में अष्टषष्टि अर्थात अड़सठ अक्षर प्राप्त होते हैं। धृति छंद के प्रत्येक चरण में अष्टादश और संपूर्ण श्लोक में द्विसप्तति बहत्तर अक्षर प्राप्त होते हैं। अतिधृति छंद के प्रत्येक चरण में नौ दस और संपूर्ण श्लोक में षट सप्तति अर्थात छिहत्तर अक्षर प्राप्त होते हैं। कृति छंद के प्रत्येक चरण में विंशति और संपूर्ण श्लोक में अशीति अस्सी अक्षर प्राप्त होते हैं। इसी प्रकार प्रकृति छंद के प्रत्येक चरण में एक विंशति इक्कीस अक्षर और संपूर्ण श्लोक में चौरासी अक्षर प्राप्त होते हैं। आकृति छंद के प्रत्येक चरण में द्वाविंशति अर्थात बाईस अक्षर प्राप्त होते हैं और संपूर्ण श्लोक में अष्टाशीति एटी एट अट्ठासी अक्षर प्राप्त होते हैं। विकृति छंद के प्रत्येक चरण में त्रयोविंशति तेईस अक्षर प्राप्त होते हैं और संपूर्ण श्लोक में द्विनवति अर्थात बानवे अक्षर प्राप्त होते हैं। संस्कृति छंद के प्रत्येक चरण में चतुर्विंशति अक्षर और संपूर्ण श्लोक में षडनवति छियानवे अक्षर प्राप्त होते हैं। अतिकृति छंद के प्रत्येक चरण में पंचविंशति अर्थात 25 अक्षर प्राप्त होते हैं और संपूर्ण श्लोक में सौ अक्षर प्राप्त होते हैं। उत्कृति छंद के प्रत्येक चरण में षड्विंशति अक्षर प्राप्त होते हैं और संपूर्ण श्लोक में चतुरधि कैक शतकम अर्थात 104 अक्षर प्राप्त होते हैं। इस प्रकार से यदि हम सार रूप में देखें तो एक अक्षर से लेकर के 26-27 अक्षर पर्यंत प्रत्येक चरण में अक्षरों की संख्या वाले छंद हमारे साहित्य में प्राप्त होते हैं। सार रूप में हमने इस पाठ में छंद के विषय में पढ़ा कि जो आच्छादित करे उसको छंद कहते हैं। यह छंद लौकिक और वैदिक भेद से दो प्रकार का होता है। वर्ण मात्रा विभेदेन द्विविधम वृत्त और जाति के भेद से दो प्रकार का छंद होता है। यह वृत्त तीन प्रकार का होता है, समम अर्ध समम विषम विषमम चेत त्रिविधम। समवृत्त छंद, अर्ध समवृत्त छंद और विषमवृत्त छंद हो। वर्णिक छंद में आठ गण प्राप्त होते हैं। अष्टगणाः मात्रिक छंदे पंचगणाः भवन्ति। कि वर्णिक छंद में आठ गण पाए जाते हैं और मात्रिक छंद में पांच गण होते हैं। यति नाम विरामः, यति किसे कहते हैं? जहाँ जिह्वा स्वतः रुक जाए श्लोकों के उच्चारण के समय उसको यति कहते हैं। यति का नाम विराम है। और 26 अक्षर से अधिक अक्षर पाद वाला जो छंद है, जिस छंद के प्रत्येक चरण में 26 अक्षर पाया जाए या उससे अधिक अक्षर पाया जाए, इस उपाधि वाला जो छंद है वह दंडक छंद है। यह संपूर्ण वृत्तांत छंदक का है, छंद का है। धन्यवाद।